यह बात दावे के साथ कही जा सकती है कि विश्व भर में ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं होगा जो दूध के स्वास्थ्य गुणों से अनजान होगा। हर घर में बचपन से ही बच्चों को इस बात से परिचित कराया जाता कराया जाता है कि दूध पीना सेहत के लिए अत्यंत फायदेमंद है। जब एक बच्चे का जन्म होता है, तब वह पूर्ण रूप से पोषण के लिए अपनी माँ के दूध पर निर्भर करता है और फिर आजीवन गाय, भैंस आदि का दूध पीकर खुद को स्वस्थ रखता है। आज के वीडियो में हम दूध के फायदों को तो आपको बताएंगे ही, साथ में हम आपको दूध से Weight loss और Weight gain करने के गुणों को के बारे में भी बताएंगे और हम आपको बताएंगे गाय, भैंस और बकरी के दूध में से किनमें कौन सा पौष्टिक तत्व पाया जाता है और कौन सा हमारे लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है। और हम fortified low fat skim milk के पौष्टिक तत्वों की भी विवेचना करेंगे। तो आप बने रहिए हमारे वीडियो में, आपको इस वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी मिलने वाली। दूध आपकी हड्डियों और मांसपेशियों को मजबूत बनाने के काम आता है। यह आपकी हड्डियों की समस्याओं में राहत दिलाता है। दूध में भरपूर मात्रा में Calcium होता है जो हड्डियों के लिए ज़रूरी है। इसके अलावा दूध में Protein की मात्रा होती है जो आपकी मांसपेशियों के लिए भी फायदेमंद है। दांतों के लिए भी दूध बहुत ही गुणकारी है। दूध दांतों को मजबूत करने के काम आता है। दूध में प्रचुर मात्रा में Calcium, फास्फोरस और आयोडीन पाया जाता है जो दांतों के लिए फायदेमंद होता है। दूध में मौजूद सभी गुण दांतों के लिए जरूरी होते हैं। अगर आप अपने दांतों को मजबूत रखना चाहते हैं तो रोजाना दूध पिएं। दूध आपके दांतों की कई तरह की समस्याओं को दूर कर देता है। अगर आपका वजन कम है तो बढ़ाने के लिए भी दूध गुणकारी है और अगर वजन ज़्यादा है तो दूध वजन कम भी कर सकता है। दूध वजन कम करने में मदद ऐसे करता है, दूध में Calcium और विटामिन डी होता है जो शरीर से अतिरिक्त चर्बी को हटाने में मदद करता है। इसके अलावा इसमें Protein होता है जो काफ़ी देर में पचता है और पेट भरा भरा होता है। इससे हमें एक्सरसाइज करने की ताकत आती है जिससे हमारे चर्बी को गलाने में हमें मदद मिलती है। इसलिए वजन कम करने में भी दूध का इस्तेमाल किया जाता है। हृदय संबंधी समस्याओं के लिए भी दूध काफ़ी फायदेमंद है। इसके नियमित सेवन से हृदय संबंधी बीमारियों के खतरे कम हो जाते हैं। Low fat milk आपके शरीर में एचडीएल यानी अच्छा कोलेस्ट्रॉल लेवल को बढ़ाता है और एलडीएल बुरे कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है, जिससे दिल की बीमारियों का खतरा दूर हो जाता है। डायबिटीज के रोगियों के लिए भी दूध गुणकारी है। शोध में यह बात सामने आई है कि रोजाना दूध पीने से मधुमेह का खतरा कम होता है। इसमें मौजूद Calcium, मैग्नीशियम, पेप्टाइड्स शरीर के ग्लूकोज टॉलरेंस और इंसुलिन सेंसिटिविटी को संतुलित करते हैं।
जिससे कि मधुमेह जैसी बीमारियों में लाभ मिलता है। पेट की बीमारियों जैसे अपच, एसिडिटी, दूध को अपच व एसिडिटी के साथ अन्य कई तरह की पेट संबंधी बीमारियों में राहत दिलाने के लिए जाना जाता है। दूध शरीर में रेटोनाइड एसिड के उत्पादन को बढ़ाने में मदद करता है, जो पाचन तंत्र को ठीक करके अपच और एसिडिटी से राहत दिलाने में मदद करता है। इसके लिए आप ठंडे दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठंडे दूध में प्राकृतिक एंटासिड होता है, जो एसिडिटी से राहत दिलाने में हमारी मदद करता है। अनिद्रा के लिए दूध रामबाण है। कई अध्ययन में यह बात सामने आई है कि रात को सोने से पहले गर्म दूध पीने से नींद अच्छी आती है। दूध में एमिनो एसिड और ट्राइटोफन होता है, जो नींद लाने में मदद करता है। अगर आपको रात में नींद नहीं आती तो नींद या नींद बीच में टूट जाती है तो रोजाना रात को सोने से पहले गर्म दूध का सेवन करना फायदेमंद हो सकता है। दूध में अगर हल्दी मिला के पिएं तो यह और भी गुणकारी है। विदेशों में तो गोल्डन मिल्क का चलन ही चल पड़ा है। रक्तचाप को नियंत्रित करने में भी दूध मदद करता है। इसमें विटामिन डी और Calcium होने के कारण रक्तचाप में को कम करने में यह हेल्प कर सकता है। अगर आपको उच्च रक्तचाप की समस्या है तो आपको लो फैट दूध आपके लिए फायदेमंद हो सकता है। तनाव और डिप्रेशन में भी दूध काफ़ी कारगर है। रिसर्च में यह बात सामने आ चुकी है कि लो फैट दूध तनाव और डिप्रेशन कम करने में मदद करता है। इसमें मौजूद Protein, Calcium शरीर को आराम पहुंचाता है, जबकि पोटेशियम मांसपेशियों को आराम पहुंचाने में मदद करता है, जिससे तनाव और डिप्रेशन कम हो सकता है। साफ और चमकदार त्वचा के लिए भी दूध का इस्तेमाल काफ़ी हद तक गुणकारी है। अगर आप साफ और चमकदार त्वचा चाहते हैं तो दूध का सेवन करना शुरू कर दें। कई लोग त्वचा के लिए कच्चे दूध के फायदे जानते हैं, इसका इस्तेमाल भी करते हैं। कच्चे दूध में Calcium और Protein जैसे तत्व होने के कारण त्वचा को साफ और चमकदार बनाने में मदद करता है। इससे त्वचा में चमक आती है, त्वचा हाइड्रेट रहती है और चेहरे के ब्लैक हेड्स व वाइटनेस भी साफ हो जाते हैं। ध्यान रहे, कच्चा दूध आपको त्वचा पे लगाना होता है और दूध पीने के लिए हमेशा ही दूध उबाल कर ही पीना होता है। बालों को सीधा और चमकदार करने के लिए भी दूध काफ़ी लाभदायक है। कुछ लोगों के बाल गोल मोल उलझे होते हैं, उन्हें सीधा करने के लिए वो केमिकल ट्रीटमेंट करते हैं और अगर आप ऐसे सीधे बाल रखने के शौकीन हैं तो आपको दूध का इस्तेमाल करना चाहिए। दूध में Protein होने की वजह से बाल चिकने, स्मूथ और स्ट्रेट भी रहते हैं। आइए जानते हैं दूध में कौन-कौन से पौष्टिक तत्व होते हैं। यहाँ हम चार कैटेगरी के दूध की विशेषताएं आपको बताएंगे। बकरी का दूध, भेड़ का दूध, गाय का दूध और Brest milk. फैट के मामले में बकरी के दूध में 3.8 परसेंट फैट होता है, भेड़ के दूध में 7.9 परसेंट, गाय के दूध में 3.6 परसेंट और Brest milk में 4 परसेंट।
lactose की बात करें तो बकरी के दूध में 4.1 परसेंट, भेड़ में 4.9 परसेंट, गाय के दूध में 4.7 परसेंट और Brest milk में 6.9 परसेंट lactose पाया जाता है। अगर हम Protein को देखें तो बकरी के दूध में 3.4 परसेंट Protein, भेड़ के दूध में 6.2 परसेंट Protein, गाय के दूध में 3.2 परसेंट Protein और Brest milk में 1.2 परसेंट Protein पाया जाता है। ऊर्जा यानी कैलोरी को अगर हम पर 100 एमएल दूध के हिसाब से देखें तो बकरी के दूध में 70 कैलोरी, भेड़ के दूध में 105 यानी 105 कैलोरी, गाय के दूध में 69 उनहत्तर कैलोरी और Brest milk में 68 कैलोरी पाई जाती है। Calcium की बात अगर करें पर 100 ग्राम में तो बकरी का दूध में 100 ग्राम दूध में एक सौ चौंतीस एम जी Calcium, भेड़ के दूध में एक सौ तिरानवे एम जी Calcium, गाय के दूध में 122 एम जी Calcium और Brest milk में 33 एम जी Calcium पाया जाता है। बकरी के दूध में 121 एम जी फास्फोरस, भेड़ के दूध में एक सौ अंठावन एम जी फास्फोरस, गाय के दूध में 119 एम जी फास्फोरस और Brest milk में 43 एम जी फास्फोरस पाया जाता है। अगर विटामिन ए के चार्ट को देखें तो विटामिन ए की मात्रा 185 एम जी बकरी के दूध में, भेड़ के दूध में 146 एम जी, गाय के दूध में 126 एम जी और Brest milk में 190 एम जी। विटामिन डी को अगर देखें तो बकरी के दूध में 2.3 एम जी विटामिन डी और भेड़ के दूध में 0.18 एम जी, गाय के दूध में 2.0 एम जी और Brest milk में 1.4 एम जी विटामिन डी मिलता है। ज़्यादातर लोग गाय या भैंस के दूध में लो फैट और हाई माइक्रोन्यूट्रिएंट गुण होने की वजह से इसे ही पीना पसंद करते हैं। तो आइए हम इन दोनों प्रकार के दूध के कुछ पोषक तत्व के बारे में भी देखते हैं। यहाँ भी हम गाय का दूध, भैंस का दूध और Brest milk यानी माँ के दूध की तुलना करेंगे। पानी की बात करें ग्राम में तो गाय के दूध में 88 ग्राम तक पानी होता है, 100 ग्राम की बात हम कर रहे हैं। भैंस के दूध में चौरासी ग्राम तक पानी होता है और Brest milk में 87.5 यानी साढ़े सत्तासी ग्राम तक पानी होता है। अगर 100 ग्राम दूध में हम कैलोरी की बात करें तो ऊर्जा गाय के दूध में इकसठ कैलोरी होती है, भैंस के दूध में 97 कैलोरी होती है और Brest milk यानी माँ के दूध में 70.4 कैलोरी होती है। Protein की अगर तुलना हम ग्राम में करें तो 3.2 ग्राम Protein गाय के दूध से मिलता है, 7.7 ग्राम Protein भैंस के दूध से मिलता है और 1 ग्राम Protein Brest milk से मिलता है।
फैट की बात करें तो वसा गाय के दूध में तीन दशमलव चार ग्राम, भैंस के दूध में छः दशमलव नौ ग्राम और Brest milk में चार दशमलव चार ग्राम होता है। lactose की बात करें तो गाय के दूध में चार दशमलव सात ग्राम lactose, भैंस के दूध में पाँच दशमलव दो ग्राम lactose और Brest milk में छः दशमलव नौ ग्राम lactose पाया जाता है। मिनरल्स की अगर बात हम ग्राम्स में करें तो गाय के दूध में 0.72 ग्राम मिनरल्स, भैंस के दूध में 0.79 ग्राम मिनरल और Brest milk में 0.20 ग्राम्स मिनरल पाया जाता है। अब हम फोर्टिफाइड, लो फैट और skim milk के पौष्टिक तत्वों की बात कर लेते हैं। ध्यान रहे, हम यहाँ 100 ग्राम दूध में पोषक तत्वों की तुलना करेंगे। अगर हम बात करें कैलोरी की तो फोर्टिफाइड दूध में बासठ ग्राम कैलोरी, लो फैट दूध में सैंतालीस ग्राम और 100 ग्राम skim milk में चौंतीस ग्राम कैलोरी पाई जाती है। fortified milk में अट्ठासी दशमलव एक ग्राम पानी, लो फैट में नवासी दशमलव एक ग्राम पानी और skim milk में नब्बे दशमलव पाँच ग्राम पानी पाया जाता है। Protein की अगर बात करें तो fortified milk में three three gram protein, low fat में three point four gram protein, skim milk में three point three gram protein पाया जाता है। अगर हम बात करें फैट की यानी वसा की तो fortified milk में three point five gram, low fat में one point six gram, skim milk में 0.2 ग्राम फैट पाया जाता है। कार्बोहाइड्रेट की अगर बात करें तो fortified milk में 4.7 ग्राम, लो फैट में 4.9 ग्राम, skim milk में 4.9 ग्राम कार्बोहाइड्रेट होता है। अगर हम कोलेस्ट्रॉल की गणना एमजी में करें, fortified milk में 13 मिलीग्राम, लो फैट में 8 मिलीग्राम, skim milk में 1 मिलीग्राम कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है। विटामिन ए फोर्टिफाइड में 59 mg, लो फैट में 22 mg, skim milk में 0 mg। विटामिन डी तो fortified milk में 0.05 mg, लो फैट में 0.05 mg और skim milk में 0 mg। Vitamin B one fortified milk में 0.04 mg, low fat में 0.04 mg, skim milk में 0.05 mg। Vitamin B two fortified milk में 0.14 mg, low fat में 0.11 mg, skim milk में 0.05 mg। Sodium fortified milk में 43 mg, 43 mg, low fat में 41 mg और skim milk में भी 41 mg पाया जाता है। अगर हम Calcium को देखें, fortified milk में 109 mg, लो फैट में 112 mg और skim milk में 114 mg। मैग्नीशियम की बात करें तो fortified milk में 9 mg, लो फैट में 9 mg, skim milk में टेन एम जी पाया जाता है। इस प्रकार से हमने आपको बताया कि विभिन्न प्रकार के दूधों में कितने कितने प्रकार के कौन कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं। दूध के उपयोग को लेकर कई लोगों के मन में सवाल रहते हैं कि दूध पीने का सही समय क्या है, खाली पेट दूध पीना सही है या नहीं। आगे आपके इन सवालों का उत्तर भी आपको हम देते हैं। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाना न भूलें। जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक करना न भूलें। और आपका कोई शिकायत या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगर आप मजबूत मांसपेशी चाहते हैं तो सुबह के समय दूध पीना सबसे उचित समय है, क्योंकि ज़्यादातर शारीरिक श्रम दिन के समय ही किया जाता है। अगर आप बेहतर नींद चाहते हैं तो रात को सोने से पहले दूध पीना उचित रहता है। हाँ, आप सुबह खाली पेट दूध पी सकते हैं, हालांकि खाली पेट इसे पचाने में कठिनाई हो सकती है। अगर आपको lactose से किसी तरह की कोई परेशानी नहीं है तो खाली पेट दूध पीना ठीक है। वहीं अध्ययनकर्ता दूध को पीने से पहले शरीर को डिटॉक्स यानी पेट को साफ करने की सलाह देते हैं। ऐसा करने से गैस और जलन की समस्या दूर होती है और शरीर स्वस्थ रहता है। अब हम दूध से होने वाले नुकसान पर नजर डालते हैं। जी हाँ, दूध के फायदे तो आपने इतने गिने और शायद जानते भी हों, लेकिन दूध के कुछ नुकसान भी हैं, उसे भी जरा सुन लीजिए। भले ही दूध फायदेमंद हो, लेकिन कभी-कभी दूध के नुकसान भी देखने को मिल सकते हैं। जैसे कि हमने पहले ही बताया, दूध में lactose होता है जो कभी-कभी पाचन को खराब कर सकता है। इस कारण दूध पीने से किसी-किसी को दस्त, ब्लोटिंग या गैस की समस्या हो सकती है। कुछ लोगों को दूध से एलर्जी हो जाती है, इसका कारण भी lactose होता है। ऐसे में यह इम्यून सिस्टम को प्रभावित कर सकता है। एक और जहां कुछ लोग मानते हैं कि दूध गैस से राहत दिलाता है, वहीं कुछ लोगों की राय इसके विपरीत है। इसके मुताबिक दूध में मिनरल पेप्टाइड्स की मौजूदगी के कारण गैस की समस्या बढ़ सकती है।
ये रही दूध के बारे में छोटी सी इंफॉर्मेशन। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।